अस्सलाम वालेकुम welcome back to Mariyam's dining table. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक वेरी वेरी टेस्टी और healthy sardio ki recipe, gud wali chai। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है one and half cup milk. इसको मैं गर्म होने के लिए रख देती हूँ। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ वन कप वाटर। ये दूध वाला ही कप था, इसलिए थोड़ा वाइट दिख रहा है वाटर। अब हम इसके अंदर सारे इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। वो है ये एक चम्मच चाय की पत्ती। आपका tea ब्रांड अच्छा हो तो इस चाय बहुत अच्छी बनेगी। अब वन चुटकी नमक, ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऐड करें वरना आप स्किप भी कर सकते हैं। अब मैं इसके अंदर ऐड करूँगी हमारा सबसे मेन इंग्रेडिएंट जो है इस रेसिपी का, गुड़। आप ये रेसिपी ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, आपको पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब तो बनता ही है। तो चलिए आगे के इंग्रेडिएंट्स ऐड करते हैं। यहाँ पे मैं दो चम्मच गुड़ ऐड कर रही हूँ। गुड़ को मैंने थोड़ा सा ग्राइंड कर लिया था। दो चम्मच हम शक्कर डालते हैं तो मैं यहाँ पर उसकी जगह दो चम्मच ही गुड़ का यूज़ कर रही हूँ। अब गुड़ को हम इसके अंदर तब तक उबालेंगे तब तक ये गुड़ पिघल ना जाए। इसके लिए बस एक दो मिनट लगेंगे आपको और गुड़ पिघल जाएगा। कई बार होता है कि गुड़ अगर फ्रेश ना हो तो चाय फट जाती है। अब मैंने यहाँ पर ऐड किया है अदरक का पाउडर, आधा चम्मच से थोड़ा कम, वन फोर्थ चम्मच। अगर आप फ्रेश गुड़ लेंगे तो आपकी चाय कभी नहीं फटेगी गुड़ वाली। और इस रेसिपी को अगर आप फॉलो करेंगे तो आपकी चाय बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। कई बार लोगों की gud walichai फट जाती है, तो आप ये वाली रेसिपी ज़रूर ट्राई करके देखिए sardio में, आपको ये बहुत पसंद आएगी। और साथ के साथ tasty hone के साथ ये बहुत ज़्यादा healthy भी है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे शेयर ज़रूर करिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ और फैमिली मेम्बर्स के साथ। ये लिंक आपको नीचे से शेयर करना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल बटन को प्रेस करना है ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब मैं यहाँ पर इसमें ऐड कर रही हूँ ये दूध जो मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था। आप देख सकते हैं कलर कितना अच्छा आया है चाय का। गुड़ की वजह से इसका चाय का कलर थोड़ा अलग भी आता है और अच्छा भी लगता है टेस्ट में। मैं यहाँ पर दो कप चाय बना रही हूँ तो मैंने उस मेज़रमेंट से ही बनाया है। आप ज़्यादा बनाएं तो आप थोड़ा ज़्यादा भी ले सकते हैं। मैंने हाफ़ कप पानी थोड़ा ज़्यादा लिया था क्योंकि वो चाय बनाते टाइम उड़ जाता है। अब बस मैं इसको यहाँ पे सर्व करूँगी कप में और तैयार है हमारी गुड़ वाली टेस्टी और healthy chai. आप मुझे चाहें तो मेरी सोशल साइट्स INSTAGRAM पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ऐसे ही आप मेरे चैनल पे बने रहिए और मैं आपके लिए लाती रहूँगी पूरी sardio में वेरी वेरी टेस्टी और healthy recipes sardio की। ये gudwalichai आप चाहें तो सुबह सर्व करें, चाहें तो शाम को सर्व करें। ये healthy है, टेस्टी है, आप चाहें जैसे सर्व करें। आप ट्राई करके ज़रूर देखिएगा और पसंद आए तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए खुश रहिए, healthy रहिए। अल्लाह हाफिज़।